Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, अब बच्चों के चेहरे पर जो है वो खुशी आना स्टार्ट हो गई है, क्योंकि काफ़ी टाइम के बाद जो है result की जो मांग थी कि फ़र्स्ट ग्रेड का पहले आना चाहिए, second grade का आना चाहिए, फिर थर्ड ग्रेड का आना चाहिए, और ये प्रक्रिया ऐसे ही रहेगी, ठीक है, और ऐसे ही चलेगी, ऐसे ही result जो है वो आपके आएंगे। बिल्कुल भी आप लोगों को टेंशन नहीं लेनी है। बहुत मेहनत के बाद जो है ये आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। आप लोग तो घर बैठे जो है जो भी बच्चे देख रहे हैं कि result जो है वो अब आ पाए हैं, ये भी बहुत मुश्किल से आ पाए हैं, और अगर मेहनत नहीं की जाती इस ओर तो हो सकता था कि थर्ड ग्रेड का result पहले आ जाता, ठीक है। तो हम सभी ने, बच्चों ने भी बहुत ज़्यादा मेहनत की है इसके लिए कि result जो है वो आउट हो जाए। ये समझिए, जिस तरीके से एग्ज़ाम की तैयारी में इतनी मेहनत होती है, उतना ही मेहनत जो है यहाँ पर result जल्दी से निकल आए, जिनका पहले एग्ज़ाम हुआ था उनका पहले निकल आए, तो वहाँ भी मेहनत जो है वो बहुत लगाई जाती है। तो इसी प्रक्रिया में सभी लगे हुए थे, ठीक है, और मेहनत जो है वो सफल भी होती नज़र आ रही है, और धीरे-धीरे जो है वो result भी आना स्टार्ट हो जाएंगे। तो फ़र्स्ट ग्रेड के जो हैं वो अब आप देखिएगा नंबर वाइज जो है वो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग जो है वो result आएंगे, ठीक है। तो आप लोग बिल्कुल बेफिक्र रहिए, सभी के धीरे-धीरे आने लगेंगे कि हमारा कब आएगा। ऐसे जो है वो आप बिल्कुल क्वेश्चन ना करें, क्योंकि अब आने लगेंगे, ठीक है। काफ़ी जो है वो मेहनत करनी पड़ी है इसके लिए भी। तो अब देखिए कि अब आप जो है वो फ़र्स्ट ग्रेड जिन बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, बहुत बहुत बधाई उन बच्चों को, क्योंकि आप लोग जो है वो अब टीचर बन गए हो, आपकी जो मेहनत है वो अब सफल हो गई, ठीक है। और ऐसे बच्चे जिनका सिलेक्शन हुआ है, उनके साथी का नहीं हुआ है, उनका हौसला बढ़ाएं, उनको मोटिवेट करें कि इस बार सिलेक्शन नहीं हुआ है, नेक्स्ट टाइम जो आपका हंड्रेड परसेंट होगा, ठीक है। फ़र्स्ट ग्रेड का लेक्चरर बनने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है, बहुत ज़्यादा। या तो उन बच्चों का सिलेक्शन जल्दी हो जाता है, टाइम पर हो जाता है, जिन बच्चों को बुक्स के बारे में नॉलेज होती है कि हमें कौन सी बुक को ही फॉलो करना है जिससे हमारा सिलेक्शन होगा। कई बच्चे होते हैं जिनको यही नहीं पता लग पाता है कि हमें कौन सी बुक पढ़नी है, ठीक है। गाइडों के पीछे भागते रहते हैं और अपने कई वर्ष जो हैं वो ख़राब कर देते हैं। अब आप सभी जानते हो कि आप लोगों को R B S C, N C E R T book जो है इन्हीं को फॉलो करना है। किसी भी कोचिंग में आप चले जाएँ, चाहे वो कैसा भी पढ़ा रहे हों, सब अपने अपने तरीके से बेस्ट ही देते हैं, ठीक है। तो वो लोग आपको जो है वो एक टॉपिक जो है वो तैयार करके दे देते हैं। आपने जो भी पहले पढ़ा है उसी में अपने R B S C, N C E R T के नोट्स जो हैं, जो आपने ऐड नहीं किए हैं, उनको नोट करते चले जाएं, ठीक है। खुद पढ़ें, आपको खुद बुक लेकर पढ़ें, मार्केट से ख़रीद के लाएं, क्योंकि आपको पता है rajasthan जीके में जो बच्चा अच्छे मार्क्स ले लेता है, उसका सिलेक्शन तो होके ही रहता है, क्योंकि हर एग्ज़ाम में चाहे फ़र्स्ट ग्रेड का हो, second grade का हो, थर्ड ग्रेड का हो, अब जो है rajasthan जीके का वेटेज जो है वो आपको बहुत अधिक देखने को मिलेगा, ताकि rajasthan के बच्चों को जल्द से जल्द जो है वो नौकरी मिल सके। ठीक है, अदर स्टेट वालों को जो है ज़्यादा नहीं, बल्कि rajasthan के जो बच्चे हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो नौकरी पा सकें। तो इसके लिए rajasthan का जीके जो ऐड किया गया है, तो इसीलिए जो है वो चैनल पर आप देखिए एनसीईआरटी बुक और rajasthan जीके का जो हमारा rajasthan की जो बुक है वहीं से हम शुरुआत कर रहे हैं, क्योंकि आप चाहे फ़र्स्ट ग्रेड का एग्ज़ाम दोगे आगे असिस्टेंट प्रोफेसर की अच्छी खासी vacancy अब आने वाली है। ठीक है, और अभी से ही जो है बच्चे जुट जाएं, जिन बच्चों का सिलेक्शन नहीं हो पाया है किसी भी कारणवश, कुछ ना कुछ कमी तो रह ही जाती है, इस वजह से जो है वो सिलेक्शन नहीं हो पाता है। तो अब जो है वो आप लोगों को बिल्कुल परेशान नहीं होना है। आपने जो भी नोट्स तैयार किए हैं, जो भी मेहनत करी है, उसको वेस्ट नहीं करना है। और ये समझिए कि 99% जो है वो आप सभी रेडी हो। जिसने भी एग्ज़ाम दिया था मेहनत करके, वो सब 99% जो है वो पढ़ चुके हैं। एक 1% जो कोई कमी रह जाती है उसको ही दूर करना है आप लोगों को। जो चीज़ पहले नहीं कर पाए हैं वो अब करनी है। ठीक है, आपका भी सिलेक्शन ही था, बट vacancy जो है वो इतनी कम होती है, इस वजह से जो है वो बच्चे ये सोचते हैं कि हमारी नौकरी क्यों नहीं लगी। तो ये तो नहीं सोचना है, नेक्स्ट टाइम आपका नंबर आएगा। ठीक है, तो बिल्कुल भी अपना हौसले को जो है बिल्कुल मजबूती से आगे बढ़ते हुए काम जो है वो करते रहेंगे। चैनल से जो है वो जुड़ के, और आप लोग जो है एनसीईआरटी बुक या rajasthan जीके की जो बुक है वो बिल्कुल स्टार्टिंग से पढ़ें, सिक्स क्लास से स्टार्ट करें। चाहे आपने भले ही उसको तीन चार बार पढ़ लिया हो, फिर भी आप शुरुआत यहीं से करें। ठीक है, अभी आगे जो है फ़र्स्ट ग्रेड में जो है आप, क्योंकि फ़र्स्ट ग्रेड देखिए लेक्चरर के लिए आपका खुद का सब्जेक्ट होता है, दूसरा जो पार्ट होता है वो जीके का होता है, जो सभी को पढ़ना होता है। तो इसीलिए मैं आप लोगों को कह रही हूँ, फर्स्ट जो paper होता है जीके का, उस पर सबसे ज़्यादा फोकस करिए, क्योंकि दूसरा जो सब्जेक्ट होता है वो आपका खुद का सब्जेक्ट है। ठीक है, वो तो आप कर ही लेते हैं। तो इसी तरीके से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में फुल मोटिवेशन के साथ, और मेहनत करते रहिए, खुद करिए, और जब खुद मेहनत की जाती है तो कोई भी हमें जो है रोक नहीं सकता है सफल होने से। नेक्स्ट टाइम जो है वो आपका ही होगा, और नई vacancy जो है बिल्कुल आपको अब देखने को मिलेगी। जैसे ही result आउट होते जाएंगे उसके बाद जो है वो आपके सामने नई vacancy होगी। ठीक है, तो अब आपके पास भी ऐसा नहीं है कि इसमें भी डिले हो जाएगा, इसमें नहीं होगा। प्रक्रिया जो है वो बिल्कुल चल रही है, और इस ओर जो है मेरे द्वारा जितना सहयोग हो सकता है वो मैं करूँगी। बाकी तो आप सभी जानते हो कि जो गवर्नमेंट है जिस तरीके से काम करती है वही सभी को फॉलो करना भी होता है, चा-, चाहे उसमें हमारी जो है वो मर्जी हो या ना हो। ठीक है, तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.